ना तो ये अप्पम है और ना ही ये डोसा है। आज का नाश्ता है बहुत ही healthy और ये बहुत ही जल्दी बन जाता है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी है। तो आज की रेसिपी बनाएँगे हम दलिया से। तो दलिया का बहुत ही healthy और halka fulka nasta खाने में जितना अच्छा लगता है, बनाने में भी उतना ही आसान है। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ गीता और cook with gita में आप सभी का स्वागत है। तो आज चलिए देखते हैं हम इस daliya ki recipe को हम कैसे बनाएँगे और इसके लिए हमें क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए लिए है मैंने एक कप दलिया। एक कप दलिया लेना है हमें, उसको हम डाल देंगे एक मिक्सिंग बाउल में और इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए ऐसे हाथों से घुमाते हुए इसको हमें दो तीन बार धोना है। तो एक बार धो लिया है मैंने, दूसरी बार और धो लेते हैं। अब इसमें हम अच्छा सा पानी डाल के इसको दस मिनट सोक करने के लिए रख देंगे। तब तक हम अपनी चटनी बना लेते हैं जब तक दलिया सोक हो रहा है। इसमें लिए है मैंने तीन चार चम्मच नारियल का बुरादा है ये, डेसिकेटेड कोकोनट, और इसमें डालेंगे भुने हुए चने और साथ में डालेंगे इसमें हम दो हरी मिर्च लिए मैंने, इनको रफली चॉप करके ऐसे ही डाल देना है इनको। और साथ में डाला थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा और डालेंगे इसमें एक चम्मच दही। दही डालने के बाद इसमें डालेंगे टेस्ट के अनुसार नमक और नमक डालने के बाद इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल के इसको हम बारीक पीस लेंगे। तो मैं इसको पीस लेती हूँ। तो लीजिए चटनी बनकर हमारी तैयार है। तो चलिए उसको एक बाउल में निकाल लेते हैं और इसमें लगाएँगे हम तड़का। तो इसके लिए मैंने रखा है गैस पे तड़का पैन, उसमें डाला है दो छोटे चम्मच तेल गर्म होने के लिए और इसको होने देते हैं गरम। तेल हमारा गर्म हो जाए तो इसमें आधा चम्मच राई, आधा चम्मच जीरा और साथ में डालेंगे दो सूखी लाल मिर्च, थोड़ा कड़ी पत्ते डाले हैं पाँच छः, और उसके बाद डालेंगे थोड़ी सी हींग और इसको चम्मच से चला देंगे और गैस को कर देंगे बंद। उसको डाल देंगे हम चटनी के ऊपर। तो तड़का हमारा लग गया है और ये चटनी हमारी बनके तैयार है। तो दलिया भी हमारा सोक हो गया है, इसका पानी निकाल देते हैं हम। एक्स्ट्रा जो पानी है निकाल दिया है मैंने। अब इसको हम डाल लेंगे एक मिक्सी के जार में और इसमें डालेंगे हम चार से पाँच चम्मच भीगा हुआ पोहा है ये। आप इसके अगर चावल हो आपके पास पके हुए तो वो भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं भीगा हुआ पोहा डाल रही हूँ, इससे ये नाश्ता बहुत ही सॉफ्ट बनता है। तो इसको मिक्सी के जार में डाल के हम पीस लेते हैं। तो सारा ट्रांसफ़र कर लिया है मैंने मिक्सी के जार में।
तो अब हम इसमें ढक्कन लगा के इसको बिल्कुल बारीक महीन होने तक पीस लेंगे। इसमें थोड़ा कर देते हैं नमक ऐड, आधे चम्मच के करीब नमक ऐड करना है, ज़्यादा नहीं डालना है। और पेस्ट हमारा बनके तैयार है। देखिए इस कंसिस्टेंसी का होना चाहिए पेस्ट। इसको मैं निकाल लेती हूँ मिक्सिंग बाउल में। देखा कितना स्मूथ और अच्छा पेस्ट बना है। इसमें डाल देंगे हम बेकिंग पाउडर आधा चम्मच और इसको डाल के अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। इसको घुमाते हुए अच्छे से मिक्स करना है, एक साथ हो जाए, बेकिंग पाउडर इसमें अच्छे से मिल जाए। तो उसके बाद हम गैस पर रखेंगे तवा गर्म होने के लिए। तो देखिए हमारा बैटर एकदम इस कंसिस्टेंसी का बन गया है। अब तवे गर्म हो गया है, तवे पर डाल देंगे एक चम्मच भर के बड़ा अपना बैटर और इसको घुमाते हुए इस तरीके से चीले के जैसे फैलाएँगे। और फ्लेम को रखना है लो टू मीडियम और इसको सिकने देना है। तब तक सिकने देना है एक साइड, जब तक कि जो ऊपर जब गीला गीला है सूख ना जाए। एक दो मिनट लगते हैं बस सिकने में। देखिए पूरा सूख गया ना ऊपर से। अब हम इसको पलट देंगे। तो ये सिक गया है, बहुत ही जल्दी सिक जाता है, सिर्फ एक एक मिनट लगता है, दो मिनट मुश्किल से। तो हम इसको दूसरी साइड भी पलट देते हैं। देखिए कितने अच्छे से सिक चुका है और ये आसानी से पलट भी आता है, बर्तन को तुरंत ही छोड़ देता है। इसी तरीके से मैं आपको दूसरा ही बना के दिखा देती हूँ। बहुत ही ईजी है, बहुत ही जल्दी बन जाता है, इसमें कोई टाइम नहीं लगता और खाने में और बनाने में बहुत ही आसान है। खाने में तो है ही healthy, क्योंकि ये दलिया से बना हुआ है। तो लीजिए तैयार है हमारा दलिया का सॉफ्ट सा नाश्ता। जब सुबह सुबह की भागदौड़ में हमें कुछ हल्का फुल्का खाने का मन करे तो इसको आप ज़रूर बनाइए, ये बहुत ही healthy है। और साथ में सर्व किए मैंने इसमें चटनी जो बनाई थी वो, और साथ में है तीखी वाली चटनी मिर्ची की, तोड़ के दिखाती हूँ मैं आपको। लीजिए तो तैयार है हमारा instant daliya ka nasta। तो फ्रेंड्स मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी तो एक बार मुझे ज़रूर बताइए और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को। Thanks for watching.